बोल दें। गुड मॉर्निंग। तो टाइम एंड वर्क में हम लोग देखे थे कि टोटल वर्क वन होता है, साथ साथ ये भी देखा था एमडीएच। इस दो कॉन्सेप्ट पे कहाँ तक गए थे क्वेश्चन देखो तो ये हो गया था, यहाँ तक हो गया था, ये क्वेश्चन नहीं हुआ था। पढ़िए, ए और बी क्या कर रहा है, can finish a piece of work in thirty days, B and C forty days, C और A sixty days, how long will they take to finish it together. किसका किसका गिवन है, A plus B, A plus B का क्या गिवन है, thirty days, B plus C का फोर्टी डेज और सी प्लस ए का, तो सब निकालना क्या है, वही से एक साथ पूरा करने में कितना समय लेंगे। मैंने क्या बताया था, ए कितनी बार है, बी कितनी बार, सी, तो ए बी सी अगर एक बार लेते तो मैंने क्या बताया, इधर टाइम को डबल कर लो, होगा ना, तो तीस चालीस साठ का एलसीएम, तीस से चालीस से साठ से एक सौ बीस बटा नौ या दो सौ चालीस बटा नौ या अस्सी बटा तीन या छब्बीस पूर्णांक दो बटा तीन दिन है। तो जब दो दो बार है तो इधर ही टाइम को ही डबल कर दो, ठीक है। अगला question, ten men can complete a piece of work in fifteen days, fifteen women can complete the same work twelve days, all the ten men and fifteen women work together, in how many days will the work get completed? कितने लोग सॉल्व कर लिए इसको? ध्यान से पढ़ो। दस पुरुष को कितना टाइम लगता है और पंद्रह महिला को बारह दिन। तो यदि सभी दस पुरुष और पंद्रह महिला काम करें, आप लोग इसको बहुत अच्छे से नहीं सोचे इसलिए नहीं सॉल्व हुआ होगा, है ना। दस पुरुष को अगर हम ए मान लें तो ए को पंद्रह दिन और पंद्रह महिला को हम लोग अगर बी मान लें तो बी को बारह दिन। तो क्वेश्चन कह रहा है A plus B, this is A, this is B. तो बताओ सबसे आसान क्वेश्चन था जो आप नहीं बना, क्या होगा?
तो इसको ए मान लिया और इसको बी, तो ए प्लस बी अगर पूछ रहा है, पंद्रह और बारह का एलसीएम कितना? पंद्रह से चार, बारह से साठ बटा नौ, बीस बटा तीन, तीन, छः पूर्णांक दो बटा तीन दिन, सी। क्लियर है? समझ में आ रहा है? तो मुंह बना के क्यों बैठी है? नहीं समझ में आए तो दोबारा पूछेंगे कि सर क्लियर नहीं है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़े। हाँ, जिनको यहाँ तक क्लियर नहीं हो इससे पहले वाले वीडियो को जरूर देखेंगे, वीडियो अपलोड किया जा चुका है तो उसको देखेंगे। चलें अगला पढ़ें। ए किसी काम को तीस दिन में, बी उसी काम को चालीस दिन में, तो दोनों मिलकर, ये भी इजी था। तो ए प्लस बी क्या होगा? तीस और चालीस का एलसीएम एक सौ तीस से चालीस से एक सौ बीस बटा सत्रह पूर्णांक एक बटा सेवनटीन वन बाई सेवन है। क्लियर? अच्छा, जो लोग एग्जाम्स वगैरह दे के आ रहे हो, चाहे वो जीडी का एग्जाम है या इससे पहले सी एच एस एल दिया, MTS दिया, क्लास में जितना पढ़ाया जा रहा है क्वेश्चन एग्जाम में वही आ रहा है। तो एक कॉन्फिडेंस के साथ अच्छे से उसकी तैयारी करो और निकालने की कोशिश करो, क्योंकि जो मैं बता रहा हूँ एग्जाम में वही आएगा, चाहे आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो। ठीक है? क्या जी मुंह लटका के बैठी हुई है? हाँ, ये खो गया था इसीलिए क्या? हाँ नहीं है तो ठीक है, फाड़ के फेंक देते हैं। नो सर, क्या मुंह लटका के बैठी हुई, बढ़ा दो जी। और मेरे को फोन कौन किया था कि सर मेरा बुक छूट गया, सर आप हम हमको कह रहा है कि आप जा करके एक काम कीजिए ना कि वो मेरा बुक थोड़ा सा पहले जा करके देखिएगा ना, क्लास में होगा लेके रख लीजिए। हम कह रहे हैं हम तो क्लास में हैं, अभी क्लास लेना है, तो नहीं सर पहले चल जाइए ना। कौन बोला था? चलो अगला क्वेश्चन देखो, यहाँ कैंपस से जाने के पहले अपना बुक्स वगैरह भी देख लिया करो, ऐसा नहीं कि आपका छूटा हुआ है। आप देखो, A and B working together could माऊ होगा, एम एम होगा, है ना। A field in 28 days, कितने दिन में? 28 दिन में खेत को काट सकते हैं ना, और सी की सहायता से 21 डेज में। देखो ए और बी एक साथ काम करते हुए 28 दिनों में एक खेत को काट सकते हैं और सी के मदद से इसे 21 दिन में। क्वेश्चन समझ में आया? यानी ए प्लस बी जब था तो इनको कितना दिन लगा? 28 दिन। और सी की सहायता A plus B plus C कितना दिन? 21 डेज। क्या देखकर लग रहा है कि सर ए बी गिवन है और ए बी सी गिवन है, तो ए बी सी में से ए बी को घटाओगे तो क्या बचेगा? सी निकलेगा। तो बताओ 28 और ट्वेंटी एट और 21 का एलसीएम कितना? 84। 28 से तीन बार में, पहले 21 से, 21 से चार बार में और 28 से तीन बार में, तो चौरासी बटा एक मतलब चौरासी दिन। कॉन्सेप्ट पे पहले ध्यान दो, तीन में से दो घटाएँगे तो सी मिल ही जाएगा, है ना। तो तीन में से दो को घटा देना था। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़िए। अगला क्वेश्चन है ये, A can do a piece of work in five days. A को कितना दिन लग रहा है? फाइव डेज। और बी को चार दिन। ए बी सी टुगेदर दो दिन। अब बताइए क्या ये क्वेश्चन बन सकता है? ए का कितना था, बी का, और तीनों मिलकर तो किसका निकालना है? सी के लिए हम लोग क्या करेंगे, ए बी सी में से ए को भी घटाएँगे और बी को भी घटाएँगे, घटाएँगे ना। तो ए बी सी को इसको चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो, one by two minus one by four है ना, five minus one by four निकल जाएगा, ठीक है। या हम तीनों का एलसीएम सेकेंड मेथड से भी निकाल सकते हैं। तीनों का एलसीएम कितना? दो से भाग दो, पाँच से भाग दो, चार से बीस बटा एक यानी बीस दिन हो गया। चलो नोट करो, नोट करते जाओ।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है ये, ए किसी काम को 20 दिन में कर सकता है, बी से पूरा करने में 5 दिन लेता है, सी को उतना ही समय लगता है जितना ए और बी को मिलकर काम करने में। समझ में आ रहा है? तो ए का दिया हुआ है और बी का भी दिया हुआ है और सी भी दिया हुआ है। क्या कह रहा है? सी को वो टाइम लगता है जो ए को भी और बी को भी दोनों मिलाकर लगता है। तो ऐसे लिख सकते हैं कि सी को बराबर ए प्लस बी, ए का कितना है ट्वेंटी और बी का कितना है, तो दोनों का एलसीएम क्या लेंगे, बीस से पाँच से पाँच से कितने बार में, चार दिन, यानी सी का कितना हो गया फोर डेज, और ए का कितना था और बी का कितना था, क्या निकालना है, तीनों मिलकर। क्वेश्चन ये कह रहा है तीनों मिलकर, ये तो उसका सी, सी जो है वो ए और बी के बराबर था, है ना, तो इसलिए ए प्लस बी निकाला था। कह रहा दोनों को मिला करके जितना समय लगेगा उतना सी को अकेला लगेगा। अब ध्यान दीजिए तो ए बी सी तीनों का पूछ रहा है, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो क्या, ये बराबर तो सी है, तो दो बार सी चार दिन, सॉरी एक बार सी चार दिन, तो दो बार सी, माने आदमी बढ़ जाएगा तो समय और तो बढ़ जाएगा। तो आठ दिन कौन बोला, तो एबीसी का पूछ रहा है कितना दिन। एक रास्ता ये भी है कि आप one by twenty plus one by five plus one by four कर लो, दो ही दिन आएगा। जिनको ये लेंदी लगे कि सर ये तो लंबा रास्ता हो गया, तो एक बार सी चार दिन दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो दो बार सी तो चार बटा दो मतलब दो दिन, आदमी डबल समय आधा। तो कहोगे कि सर ये कैसे लिख लिए, तो ए बी बराबर तो सी क्वेश्चन कह ही रहा है, तो सी हम लिख दिए और ए बी का लेकर के, ठीक है। चलिए क्वेश्चन यहाँ तक कोई प्रॉब्लम?
तो हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ये, देखो। ए और बी मिलकर किसी काम को पंद्रह दिन में और बी अकेला बीस दिन में तो ए अकेला। ए बी मालूम है, अब ए दे दे या बी दे दे तो दूसरा निकल जाएगा। क्या करना होगा? घटा देना होगा। बी अकेला बीस दिन में तो ए का पूछ रहा है ना तो ए कैसे निकलेगा? तो सर ए प्लस बी में से बी घटा देंगे, है ना? और ए प्लस बी का कितना गिवन है? ट्वेंटी, पंद्रह। तो इसको ऐसे लिख सकते हो क्या? एक बटा पंद्रह माइनस एक बटा पंद्रह और बीस का एलसीएम, पंद्रह से बीस से एक बटा वर्क ये हो गया। और वर्क को पलट देंगे तो डेज हो जाएगा कितना? साठ दिन। एक रास्ता तो ये मैंने बताया था। दूसरा रास्ता आप पंद्रह और बीस का एलसीएम ले लो। पंद्रह बीस का एलसीएम, पंद्रह से भाग दो और बीस से आंसर आ गया ना एक ही बार में, सिक्सटी डेज। अब जैसे आपसे बने वैसे बनाओ, मैंने तो दोनों रास्ता बता दिया। फोर्टीन, अगला क्वेश्चन, इसको भी सोचना के लिए मैंने बताया था कि एक बराबर पाँच तो तीन बराबर पंद्रह। बोले थे ऐसा जब भी रहा तब ये नहीं कि एक बटा तीन भाग पाँच दिन में तो एक भाग पाँच गुना तीन बटा एक, नहीं, सीधा ये ऊपर वाले को ही माना जाता है और टोटल नीचे वाला होता है। तो जब एक बराबर तो तीन बराबर, तो बताओ एक को कितना समय, तो तीन गुना पाँच यानी पंद्रह दिन। अब आगे पढ़िए, बी उसी काम का दो बटा पाँच भाग दस दिन में, तो दो बटा पाँच पढ़ेंगे कि केवल दो पढ़ेंगे? केवल दो, तो दो बराबर दस, तो पाँच बराबर, तो दो गुना दस बीस बटा कितना रहा है? पच्चीस। तो बी का दस गुना दस गुना पाँच बटा दो हो जाएगा, यानी पच्चीस दिन। यहाँ तक तो किन्हीं को प्रॉब्लम नहीं है। तो क्या निकालना है? ए और बी दोनों मिलकर, तो दोनों कैसे मिलाएँगे? तो पंद्रह और पच्चीस, ए प्लस बी पूछ रहा है, पूछ रहा है ना, पंद्रह और पच्चीस का एलसीएम सेवेंटी फाइव, पचहत्तर। पंद्रह से भाग दो कितने बार में? पच्चीस से भाग दो, पचहत्तर बटा, यानी नौ पूर्णांक तीन बटा, ऑप्शन में ढूंढेंगे कहीं है? ऑप्शन बी। सबों को समझ में आ रहा है? और सबसे बड़ी बात कि ये भी जान रहे हो कि हम हाँ ठीक है, ज़ीरो लेवल से लेकर हम लोग ऊपर तक बढ़ रहे हैं, लेकिन एग्ज़ाम में क्वेश्चन आपके असाइनमेंट से ही आएगा और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक को हम लोग देखेंगे। इसका 2000 जो प्लान है, चाहे वो ऑनलाइन में हो तो वन बाय वन चैप्टर्स का जो 2022 में या 23 में क्वेश्चन आया, उन सारे का एक्सप्लेनेशन, चाहे वो सी जी एल हो, सी एच एस एल हो, MTS हो, gd हो, सबका वहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी मिला करेगा। ठीक है, जिससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस और बढ़ता रहेगा कि हाँ अब तो होना ही है, कोई भी तरह का क्वेश्चन होगा हम लोग कर सकते हैं। चलिए तो अगला क्या है, प्रतिदिन पाँच घंटे काम करके, हाँ प्रति प्रतिदिन पाँच घंटे काम करके मैं एक काम सोलह दिन में कर सकता हूँ। कितने दिन में? सोलह दिन में। पाँच घंटा प्रतिदिन काम हो रहा है तो ये पाँच गुना सोलह, सोलह पच्चे अस्सी होगा ना। तो आई यानी मेरे को कितना समय लगा, पाँच गुना सोलह घंटा यानी एटी आवर्स, अस्सी घंटा। और तुम चार घंटे प्रतिदिन काम करके इसी काम को बारह दिन में कर सकते हो, यू भी मालूम है, है ना। चार घंटे प्रतिदिन तो बारह दिन में बारह चौका अड़तालीस घंटा, फोर्टी एट आवर्स। बता I eighty hours, you forty eight hours, और दोनों मिल जाए तो दोनों हम लोग मिल सकते हैं ना, सब काम मिल के कर लेंगे। क्या हो जाएगा, आई प्लस यू, अस्सी और अड़तालीस का एलसीएम। अब उतना बड़ा हमको निकालने नहीं आता तो हम क्या करते हैं, किस टेबल में दोनों आ जाता है, तो देख रहे हैं कि सर सोलह के पारा में अस्सी भी आता है, और तो ऐसे लिख दे क्या, सोलह गुना पाँच अस्सी और सोलह तिया अड़तालीस।
हो गया। जिस कॉमन टर्म से दोनों कट जाए तो कहोगे सर इसका क्या फ़ायदा होगा? तो बताओ, अगर 80 से भाग दिया तो ये सोलह पाँच हट गया, तीन बचा, है ना? और 48 से भाग दिया तो पाँच बचा। तो बताओ, पाँच और तीन, आठ से कितने बार में? दो बार में तो पाँच दुना दस थर्टी आवर्स। देखो, मेरे को अकेला कितना समय लग रहा था? एटी आवर्स। आपको कितना लग रहा था? फोर्टी। दोनों मिल गए तो कितना आवर? और एक दिन में अगर छह घंटा काम हो रहा है, कितना घंटा काम हो रहा है? छह घंटा, सिक्स आवर्स। तो कितना दिन? तो number of days thirty hours divided by six, यानी फाइव आवर्स। बताइए, कोई प्रॉब्लम? आगे बढ़े हम लोग। अगला क्वेश्चन है ये, A can do a work in ten days, B takes fifteen days to complete it. यानी जिस काम को करने में ए को दस दिन लग रहा है, बी को पंद्रह दिन लग रहा है। C takes as long as A and B would take working together. यानी ए और बी को जितना टाइम लगता है उतना टाइम किसको लग रहा है? सी को। समझ में आ रहा है? तो ए कितना दिन है? दस दिन। तो लिख दें क्वेश्चन में क्या गिवन है? ए का समय टेन डेज। अब बताओ बी का समय कितना है? पंद्रह दिन, फिफ्टीन डेज। और साथ में सी भी गिवन है, तो हम लोग ऐसे जोड़ ले, सी बराबर थे ए प्लस बी। और सीधा कुछ लोग क्या करते हैं ना, दस और पंद्रह पच्चीस, टाइम एंड वर्क में सीधा नहीं जुड़ता है, ठीक है। तो पंद्रह दस का एलसीएम थर्टी, टेन से थ्री, फिफ्टीन से टू, पाँच से छः बार में, ठीक है। अब क्या कर रहा है? ए बी सी। अब बताओ एक बार सी है तो छः दिन लग रहा है ना, सिक्स डेज। अगर दो बार सी होता तो, और क्योंकि तीनों कह रहा है, तीनों मतलब A plus B plus C, और ए प्लस बी को हम लोग क्या लिख सकते हैं? सी। तो एक बार सी छह दिन, तो दो बार सी आदमी डबल, तो तुरंत सोचना समय आधा लगेगा। या तो ये लोग ज्यादा काम करेंगे, अगर आदमी डबल कर दिया तो डबल काम करेंगे, और नहीं तो समय आधा लगेगा।
Next, A can do a piece of work in 6 days, B takes 8 days, C takes as long as A and B together. वही टाइप का क्वेश्चन है, बन जाएगा same question. Next, A and B can do a work in 15 days and 10 days. A plus B start working and B leave after 2 days and A completed the remaining work. In what time work will completed? Question, जब लेफ्ट और ज्वाइन का केस हो, लेफ्ट और ज्वाइन मतलब कोई बीच में ज्वाइन कर ले और कोई छोड़ दे, तो लेफ्ट और ज्वाइन। अगर लेफ्ट और ज्वाइन का केस है तो वर्क हमेशा क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। वर्क कितना, 1, एक काम, एक वर्क, एक यूनिट वर्क, ठीक है, एक यूनिट वर्क। अब बताओ क्या कर सकते हैं, ए कितने दिन में कर रहा है, तो ऐसे लिख सकते हैं कि ए 15 डेज में और बी ए, ए का एक दिन में 1/15 होता, बी का एक दिन में 1/10 होता और टोटल वर्क 1। ऊपर में क्या लिखना है, कौन कितने दिन वर्क पे है, तो ए प्लस बी ने काम शुरू किया, बी ने 2 दिन बाद छोड़ दिया, मतलब बी 2 ही दिन काम किया। इसका अर्थ है ये भी 2 दिन और काम पे था, दोनों शुरू किए और 2 दिन बाद बी छोड़ दिया, तो बी 2 दिन, तो इसका मतलब ए भी 2 दिन रहा होगा। तो बचा हुआ काम यानी काम अभी भी बचा हुआ है, ए कितने दिन में, तो ए एक्स दिन में। उसी के कॉन्सेप्ट में लिखो, यानी for how many days A was at work, तो 2 दिन तो साथ में था ही और एक्स दिन और, तो बी के ऊपर तो हम लोग 2 लिखे ही, यहाँ भी 2 लिखे ही, तो 2 प्लस एक्स। क्लियर। अब ये क्या हो जाएगा, ये तो कट गया, 1/5, उधर जाएगा 2/5, दो प्लस एक्स बटा पंद्रह बराबर चार बटा पाँच, पाँच से ये 3 बार में चार तिया बारह, two plus x equal to twelve, तो एक्स इक्वल टू टेन। ए ने बचा हुआ काम पूरा किया तो कितने समय में काम पूरा होगा। अच्छा, A completed the remaining work, in what time work will complete. देखो दो चीज है, ध्यान क्या देना है, काम कितने दिन में समाप्त हुआ तो 10 और 2 12 दिन में, लेकिन बचा हुआ काम कितने दिन में समाप्त होगा तो 10 दिन में। In how many days the remaining work will finish, तो 10 डेज, और in how many days work will finish तो 10 प्लस 2 12 डेज।
क्लियर? तो ये तो यहाँ टोटल क्या होगा? टोटल टाइम दस जोड़ दो दो कहाँ से आया? पहले वाला तो दस जोड़ दो, बारह दिन। कोई प्रॉब्लम नहीं? अगला क्वेश्चन, ए किसी काम का चार बटा पाँच भाग बीस दिन में कर सकता है। ए और बी एक साथ कार्य करते हुए शेष कार्य को तीन दिन में पूरा करते हैं, तो बी से अकेले अकेला करने में कितने दिन समय लेगा? ए चार बटा पाँच भाग बीस दिन में, ए और बी एक साथ काम करते हुए शेष कार्य को तीन दिन में। अच्छा, शेष कार्य कितना बचा? जब चार बटा पाँच काम हो चुका है तो एक बटा शेष यानी रेस्ट वर्क, शेष काम एक बटा पाँच कितने दिन में? तीन दिन में ना। तो एक काम तीन गुना पाँच पंद्रह दिन में, इसे अकेले करने में बी को कितना समय लगेगा? तो ए प्लस बी में से ये शेष काम बी क्या लिखा हुआ है? शेष ए और बी एक साथ करते हुए शेष काम को, शेष काम को कौन किया? ए प्लस बी। कौन किया? ए प्लस बी। और ए चार काम बीस दिन, तो पाँच काम, तो बीस गुना पाँच बटा चार यानी पच्चीस दिन। समझ में आ रहा है? ए को कितना लग रहा है? पच्चीस दिन, और ए और बी को कितना लग रहा है? पंद्रह दिन। तो बी निकालना है, तो क्या करेंगे? दोनों का एलसीएम पचहत्तर, पंद्रह से ये पाँच तीन, पचहत्तर बटा दो, साढ़े सैंतीस, सैंतीस पूर्णांक एक बटा नन ऑफ दिस. क्लियर?
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ध्यान देंगे। अजय और सुनील किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं। सुनील और संजय कितने दिन में? पंद्रह दिन में। संजय और अजय बीस दिन में। तीनों एक साथ कितने दिन तक काम करते हैं? छह दिन तक। तब कौन भाग गया? अजय भाग गया। उसके बाद चार दिन में करते हैं। तो क्या पूछ रहा है? सुनील काम, अब सुनील काम छोड़ देता है। चार दिन काम किए और कौन भाग गया? सुनील। तो संजय से इस काम को, अच्छा क्या समझ में आ रहा है यहाँ पे कि तीनों तो एक साथ काम किए, छह दिन बाद कौन भाग गया? अजय। छह दिन के बाद अजय भाग जा रहा है, उसके चार दिन के बाद सुनील भाग जा रहा है, और तब बचे हुए काम को कौन पूरा कर रहा है? संजय। तो आप ऐसे कर सकते हैं क्या? अजय को ए मान लिया, अजय कितना, कौन? ए, सुनील का बी ले लेते हैं, और तीसरा नाम किसका है? संजय को सी ले लेते हैं। अब बताइए ये ए, इसको कितना दिन लग रहा है? दस दिन। इसको कितना दिन लग रहा है? नहीं, इसको नहीं लग रहा है। अजय और सुनील, ए प्लस बी को कितना दिन? दस दिन। देखो ऐसे लिख लिया ना तो क्वेश्चन इजी लगने लगा है ना। सुनील और संजय यानी बी और सी, कितना दिन लग रहा है ये? इसका पंद्रह दिन, फिफ्टीन डेज। और फिर है संजय और अजय यानी ए प्लस सी, कितना दिन है ये? ट्वेंटी डेज। ध्यान से देखेंगे फिर ए दो बार है, बी दो बार है, सी दो बार है। तो जब ए भी दो बार, बी भी दो बार, सी भी दो बार, तो एक बार ए बी सी निकल सकता है। क्या करेंगे? वही दो को इधर लिख लिया है ना, और तीनों का एलसीएम कितना? साठ, दस से पंद्रह से और बीस से साठ दुना एक सौ बीस बटा तेरह। ये वर्क हो गया। अच्छा वर्क को पलट देंगे तो क्या हो जाएगा? टाइम हो जाएगा। अब क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ेंगे। तीनों कितना दिन काम किया? A plus B plus C, तीनों पहले छह दिन काम किया, अजय भाग गया, बी और सी चार दिन काम किया, फिर सुनील भी भाग गया, तो सी बचे हुए काम को कितना समय में? एक्स।
अच्छा बताओ सी कैसे निकलता? ए बी सी में से, ये तो ए बी सी है, ए बी सी में से ए बी घटाते तो सी आ जाएगा। हाँ, तो ए बी सी में से अगर हमको सी पूछ रहा है तो क्या कर सकते हो? ए बी सी तेरह बटा एक सौ बीस में से ए और बी को घटा दो, मतलब एक बटा दस, बारह यानी एक बटा एक सौ बीस। बोलो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं? तो अब क्या कर सकते हैं? कह रहा ए बी सी ये छः दिन काम किए, बी और सी चार दिन काम किए और सी एक्स दिन, और काम तब जा करके समाप्त हो। मतलब पहले तीनों आदमी काम पे हैं, उसके बाद एक चला गया, दो आदमी है, फिर दूसरा चला गया, तीसरा है। तो हम लोग तीनों का छह दिन का, बताओ तीनों का एक दिन का काम तेरह बटा एक सौ बीस, तो छह दिन का गुना छह प्लस ए भाग गया बी और सी, एक दिन का एक बटा पंद्रह, तो चार दिन का चार बटा पंद्रह, फिर बी भी भाग गया सी का, एक दिन का एक बटा एक सौ बीस, तो एक्स दिन का, और टोटल वर्क। अच्छे से इसको समझेंगे। कहाँ यहाँ तक तो लेंदी कहाँ हुआ, ये तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हो। ए बी है, बी सी है, सी ए है, तो ये तो देखने के साथ कि टू इंटू साठ बटा इतना यानी एक सौ बीस बटा तेरह, और ये वाला लाइन तो आपको समझना पड़ेगा ही, क्योंकि बीच में कोई छोड़ रहा है कोई जा रहा है। तो हम लोग क्या किए कि यह मालूम कर ले कि कौन कितना दिन वर्क पे है। जब तीनों काम साथ में कर रहे हैं और छह दिन बाद कौन भाग गया, ए, तो बी और सी कंटिन्यू करेंगे। फिर चार दिन बाद कौन भाग गया, तो सी कंटिन्यू करेगा। तो अब क्वेश्चन उसी चीज को लिखा गया कि क्वेश्चन में दिया हुआ तो ए बी सी कितना दिन, छह दिन, तो एक दिन में तेरह बटा एक सौ बीस, तो छह दिन में प्लस बी और सी कितना दिन काम करेगा ये, चार दिन। एक दिन का काम एक बटा पंद्रह, दो दिन का दो बटा पंद्रह, तो चार दिन का। और सी का पूछ रहा था तो केवल यही सी हम लोग निकाले हैं। कैसे निकलेगा, तो ए बी सी में से किसको घटा देंगे, हम्म, ए प्लस बी को ना, तब ना सी निकलेगा। तो ए प्लस बी को घटा दिया, ए प्लस बी तो दस दिन था, कोई प्रॉब्लम? ये कट जाएगा, छः से बीस, तेरह बटा बीस निकाल लेंगे, दस दिन। एक्स कितना आया, टेन डेज।
तो यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अगला क्वेश्चन को देखें। वीडियो तो मिल ही जाएगा, तो घबराना क्या है। चलिए, एबीसी किसी काम को छः, आठ और दस दिन में एक साथ शुरू करते हैं। बी और सी कार्य पूरा होने से क्रमशः दो दिन और तीन दिन पहले छोड़ देता है। They start the work together, B and C leave the work two days and three days respectively before completion, while A works till the end. What time is the work finished? कैसे बनेगा? सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि काम कब तक चलेगा। तो ए कितने दिन में कर रहा है, जहां भी देख रहा हूं ना, पहले आया छोड़ दिया, तो उसको एक ही CONCEPT है क्या, कि टोटल वर्क वन। ठीक है, तो ए का क्या लिख सकते थे, एक बटा बी को क्या लिख सकते हो, एक बटा आठ, और सी को, और टोटल वर्क वन। एक साथ शुरू करते हैं, बी और सी छोड़ रहा है यानी ए लास्ट तक है, बी दो दिन पहले एक्स माइनस दो, सी तीन दिन पहले एक्स माइनस तीन, हो गया। CONCEPT तो इतना ही है। ठीक है, वो दो दिन पहले छोड़ दिया, वो तीन दिन पहले छोड़ दिया, एक लाइन में CONCEPT समझ में आ रहा है ना। अगर कहता नहीं वो दो दिन करने के बाद छोड़ दिया तो ऊपर दो लिखते, कह रहा दो दिन पहले छोड़ा यानी काम तो एक्स दिन में समाप्त हुआ। ए अगर पूछेगा काम कितने दिन में समाप्त हुआ तो एक्स, तो लास्ट तक कौन था, ए, ये दो दिन पहले छोड़ दिया यानी एक्स माइनस दो, और ये तीन दिन पहले छोड़ा मतलब एक्स माइनस थ्री, निकल जाएगा। नेक्स्ट, ए साठ दिन में, बी चालीस दिन में, दोनों मिलकर तीस दिन काम किए। इसके बाद ए चला गया, दो गुने काम को पूरा करने में ए चला गया तो कौन फिनिश करेगा, बी। और काम एक की दो, दो गुना काम है, काम तो एक होता है लेकिन दो गुना काम तो दो, तीन गुना काम तो तीन। अब ए का क्या लिख सकते हो, वन बाई सिक्सटी, बी को क्या लिख सकते हैं, और टोटल हुआ कितना, अब तो दो लिखेंगे, दो गुना काम है, दोनों मिलकर कितना दिन, ये भी तीस ये भी तीस। उसके बाद ए चला गया, चला जाता है ना, तो बी कितने समय तक, हो गया। ये आदत डालो कि हम लोग पढ़ करके इक्वेशन कैसे बना ले कि ये कितना दिन में कर सकता है, साठ दिन में, तो एक दिन में एक बटा साठ करता है, तीस दिन में तीस बटा साठ, ये तीस दिन में तीस बटा चालीस, ये चला गया तो इसको तो उतना ही छोड़ दिया, ये प्लस एक्स। ठीक है, कोई प्रॉब्लम? अब यहाँ से पैटर्न चेंज हो रहा है तो इसको हम लोग बाद में देखेंगे अगले क्लास में। ठीक है, अगला जो टाइप है वो लास्ट टाइप है।